नमस्कार, मैं हूँ दीपक भारद्वाज और आप देख रहे हैं Naad News ऐप का इवनिंग बुलेटिन। आज बुलेटिन की शुरुआत किसान आंदोलन से जुड़ी खबरों के साथ। दिल्ली में जारी किसान आंदोलन को अपना समर्थन देने के लिए मजदूरों का एक दल आज हनुमानगढ़ से शाहजहांपुर बॉर्डर के लिए रवाना हुआ। सीटू से जुड़े श्रमिक संगठनों ने किसान आंदोलन को समर्थन देने के लिए यह जत्था रवाना किया। गौरतलब है कि किसान संगठन श्रम कानूनों से जुड़े हुए संशोधनों का पहले ही विरोध करते रहे हैं। अब उन्होंने किसान आंदोलन को समर्थन देने का निर्णय लिया है।
अभी सीआईटीयू की तरफ से निर्णय लिया गया है कि देश में जो किसान आंदोलन चल रहा है, उस आंदोलन की मुख्य मांग है कि चारों जो कानून हैं वो वापस लिए जाएं और उस मांग को लेकर के सीआईटीयू उनका समर्थन करती है। मजदूर किसान एकता के सवाल पर अभी हमारी एक बस जो है साथी शेर सिंह जो सीटू के जिला के सेक्रेटरी हैं, उनके नेतृत्व में बस जा रही है, जिसमें बावन साथी जा रहे हैं। ये शाहजहाँपुर बॉर्डर के अंदर जहां किसान डेरा डाल के बैठे हैं उनके समर्थन के लिए जा रहे हैं। हम इस लड़ाई को साझी मजदूर और किसान की, क्योंकि ये लड़ाई न अकेले किसान की है न आम लोगों, ये लड़ाई तमाम लोगों की है जिसमें मजदूर भी शामिल है। सीआईटीयू पूरी तरह से किसान आंदोलन का समर्थन करती है और उस।
इधर जंडावाली गांव के लोगों ने किसान आंदोलन को समर्थन देते हुए युवा नेता हरप्रीत सिंह ढिल्लों के नेतृत्व में जयपुर दिल्ली हाईवे पर धारूहेड़ा के पास सुखदेव ढाबा पर बादाम का लंगर लगाया। गांव कोहला के नज़दीक स्थित टोल प्लाजा पर किसानों के आंदोलन का समर्थन कर रहे नागरिकों का धरना आज भी जारी रहा। इस दौरान वाहन चालक बिना टोल दिए टोल प्लाजा से निकलते रहे। किसान आंदोलन केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ है। वहीं जोधपुर डिस्कॉम के कर्मचारियों के संगठन राज्य सरकार के रवैये से असंतुष्ट नजर आ रहे हैं। आज जोधपुर डिस्कॉम संयुक्त संघर्ष समिति की ओर से निगम के निजीकरण के विरोध में जंक्शन स्थित एसई कार्यालय में सभा की गई। डिस्कॉम कर्मचारियों ने प्रदर्शन करके अपना विरोध जताया।
सरकारी तंत्रों के, मुख्यतः हमारे जोधपुर डिस्कॉम के निजीकरण के विरोध में हम लोगों ने संयुक्त संघर्ष समिति जोधपुर डिस्कॉम का निर्माण किया था। उसी के कार्यक्रम के तहत आज यह हनुमानगढ़ में कर्मचारियों के जागरण एवं 12 तारीख को जो जोधपुर डिस्कॉम मुख्यालय पर विशाल रैली एवं आंदोलन होना है, उसके लिए निमंत्रण देने के लिए आए थे और यहाँ के लोगों ने पूर्ण विश्वास दिलाते हुए 12 जनवरी जोधपुर डिस्कॉम में निजीकरण के विरुद्ध जो धरना व आंदोलन रैली होनी है, उसमें सम्मिलित होने का पूर्ण आशीर्वाद आशीर्वाद दिया है, पूर्ण विश्वास जताया है।
इन खबरों के साथ हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद खास खबर में जानेंगे कौवों में फैल रही रहस्यमयी बीमारी के बारे में। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है Naad News ऐप के इवनिंग बुलेटिन में। जिले में नशे की प्रवृत्ति पर रोक लगाने के लिए ऑपरेशन संजीवनी के तहत लगातार शिविर लगाए जा रहे हैं। अभियान के तहत आज जंक्शन स्थित Seth Hansraj memorial senior secondary school में सुरेशिया पुलिस चौकी की ओर से कार्यशाला आयोजित की गई। कार्यशाला के मुख्य अतिथि सुरेशिया चौकी प्रभारी SI Bishan Sahay, ASI Indira Devi, head constable Rohtash Kumar व विशिष्ट अतिथि पार्षद राजेंद्र चौधरी व पूर्व पार्षद जसपाल सिंह थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता स्कूल के व्यवस्थापक राजेश मिड्डा ने की। इसके अलावा टीबी क्षेत्र के गांव गुड़िया में भी शिविर का आयोजन हुआ। इधर सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग की ओर से भी पेंशन सत्यापन व जन आधार कार्ड वितरण के लिए शिविर का आयोजन किया जा रहा है। अभी 10 जनवरी तक जंक्शन स्थित नगर परिषद कार्यालय में शिविर जारी रहेगा। सूचना सहायक पंकज गौड़ ने बताया कि सोमवार को शिविर का उद्घाटन नगर परिषद सभापति गणेश राज बंसल ने किया। शिविर में लोग सुबह 10 से शाम 4 बजे तक अपना जन आधार कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं आज की खास खबर की ओर। खबर जिले में हुई कौवों की असामान्य मौत के बारे में है। इस बीमारी की रिपोर्टिंग के लिए जयपुर के अधिकारी कल हनुमानगढ़ आएंगे। आपको बता दें कि जिले के गांव जबरासर में कौवों की रहस्यमय तरीके से मौत का सिलसिला जारी है। यहां कुल बावन कौवों की मौत हो चुकी है। इसकी पूरी रिपोर्ट तैयार करने के लिए पशुपालन विभाग के दवा प्रकोष्ठ निदेशालय के उपनिदेशक डॉक्टर जुगल लाल मिश्रा कल हनुमानगढ़ आएंगे। इससे पहले प्रदेश में कौवों की असामान्य मृत्यु के मामले सामने आए हैं। बताया जा रहा है कि प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में कौवों की असामान्य मौत के पीछे की वजह एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस रहा है। हालांकि हनुमानगढ़ के मामले में अभी जांच रिपोर्ट का इंतजार हो रहा है, लेकिन लोगों को मृत कौवों से दूर रहने की हिदायत दी गई है। पशुपालन विभाग भी स्थिति पर लगातार नजर बनाए हुए है।
एक खबर यह भी है कि प्रदेश में बड़े स्तर पर पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों के तबादले हुए हैं। हनुमानगढ़ में पुलिस अधीक्षक के तौर पर प्रीति जैन की नियुक्ति हुई है। आज प्रदेश में नगर निकाय चुनाव की घोषणा भी कर दी गई है। प्रदेश के 20 जिलों के 90 नगर निकायों में सदस्यों के लिए 28 जनवरी को चुनाव होंगे। हनुमानगढ़ जिले के पाँच नगर पालिका क्षेत्र नोहर, भादरा, संगरिया, पीलीबंगा और रावतसर भी इनमें शामिल हैं। तो यह थी आज की प्रमुख खबरें। इसके अलावा Naad News ऐप में दिन भर खबरें अपडेट होती हैं। आप जो खबर सुबह अखबार में पढ़ते हैं, वही खबरें आप देर शाम तक ही नाद के माध्यम से जान सकते हैं। इसीलिए आपके आसपास की खबरों को नाद ही सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। तो जिले की खबरें सबसे पहले जानने के लिए अपने मोबाइल में Naad News ऐप इंस्टॉल कीजिए। यह गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। अगर आपको हमारा यह बुलेटिन पसंद आ रहा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और हर पल जुड़े रहें Naad News ऐप के साथ।